मरकुस की इंजील पहला बाब नौ आयत से तेरह आयत तक, सफ़ा नंबर चौंतीस और पैंतीस। यीशु का बपतिस्मा और आजमाइश। और उन दिनों ऐसा हुआ कि यीशु ने गलील के Nazareth से आकर यरदन में यूहन्ना से बपतिस्मा लिया। और जब वह पानी से निकलकर ऊपर आया तो फिलफौर उसने आसमान को फटते और रूह को कबूतर की मानिंद अपने ऊपर उतरते देखा। और आसमान से आवाज़ आई कि तू मेरा प्यारा बेटा है, तुझसे मैं खुश हूँ। और फिलफौर रूह ने उसे बयाबान में भेज दिया। और वह बयाबान में चालीस दिन तक शैतान से आजमाया गया और जंगली जानवरों के साथ रहा किया और फरिश्ते उसकी खिदमत करते रहे। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की बरकत हो। आमीन।